हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study26 पर। और आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे कि ethics and values in ancient Indian tradition, जो भी बच्चे ने इनको लिया है इस पेपर में जो आपका जो मेन टॉपिक है, ठीक है, इसके ऊपर हमने सिलेबस को डिस्कस किया हुआ है। आप सिलेबस को अगर नहीं जानते तो सिलेबस को ज़रूर देख लीजिएगा, उसके बाद इस वीडियो को देखिएगा तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है यहाँ से, ठीक है। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो देखिए, पहली बात ये समझाते हैं आपको, आपके सिलेबस का पहला यूनिट जो है ना, यूनिट वन में ही आप देखिएगा जो चर्चा है, तो उसमें पहला जो टॉपिक है उसमें देखिएगा दिया है भारतवर्ष के बारे में आपको जानना है, आर्यावर्त के बारे में जानना है, जम्बू द्वीप के बारे में जानना है, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ों के बारे में आपको जानना है, इंडिया के बारे में जानना है। तो अब देखिए आपको बताते हैं ये सब है क्या आखिर। तो देखिए भारत के कई एक नाम है, जैसे इंडिया है, जम्बू द्वीप है, आर्यावर्त है, भारत है, ये तमाम नाम है। तो उनके बारे में आपको जानना है कि ये जानना है आपको कि उनका नाम का चर्चा कहाँ कहाँ पे कौन कौन से लिटरेचर में किया गया है, यानी कौन कौन से ग्रंथ में ये नामों की चर्चाएं की गई हैं जिनको आपको पढ़ना चाहिए। तो ठीक है, तो उसी कड़ी में हम लोग पहले जम्बूद्वीप को देखेंगे और भारत को देखेंगे कि भारत का नाम कहाँ पे वर्णित है, जम्बूद्वीप का नाम कहाँ पे वर्णित है। यहाँ से ऑब्जेक्टिव भी बनेगा, सब्जेक्टिव भी बनेगा, दोनों ही चीज़ बताते चलेंगे। जिस जिस चीज़ को आपको बताएंगे उस उस पॉइंट को बस याद कर लीजिएगा, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब चीज़ों को एक एक करके समझते हैं। तो जम्बूद्वीप जो भारत का ही नाम था, प्राचीन काल में भारत के कई एक नाम से इसको जाना जाता था, आर्यावर्त, जम्बूद्वीप, भारत, ठीक है, उसके बाद इंडिया, ये सभी नाम इसी के थे, हमारे देश का ही नाम था, ठीक है। तो जम्बूद्वीप इसका नाम क्यों था, तो देखिए इसका कंसेप्ट आपको बताते हैं। जम्बू जो है ना, ये वृक्ष का नाम है, यानी एक पेड़ का नाम है जो कि जामुन का पेड़ होता था, ठीक है। तो यहाँ भारत में सबसे ज़्यादा ये पाया जाता था उस समय कहा जाता है। और इसके फल जो होते थे ना, इसके बारे में एक चर्चा है कि ये हाथियों के बराबर होता था, यानी एक हाथी बड़ा के बराबर एक वो फल होता था, ये जामुन का पेड़ में लगता था। और वो जो फल होता था ना, वो जब देखिए पेड़ से जब वो गिरेगा तो ज़मीन पे आके गिरेगा, और ज़मीन पर आके बहुत दिनों तक रहेगा तो क्या होगा, वो सड़ जाएगा। और सड़ने के बाद क्या होता था, उसके जो रस होते थे उसके फल के, वो धीरे धीरे नदी के रूप में बहने लगता था। और यही जो नदी बहता था ये जम्मू द्वीप में बहता था, यानी हमारे भारत का जो नाम पहले था जम्मू द्वीप, तो यही जम्मू पेड़ के ही फल के वजह से रखा गया है। इसका कंसेप्ट यही है। उसको हम बताएंगे कहाँ कहाँ पे इसका नाम जम्बू द्वीप मिलता है, उन चीज़ों की भी चर्चा आप करेंगे धीरे धीरे से। अब देखिए भारत के विभिन्न नाम हैं, ठीक है, प्राचीन समय से ही जो कि प्रचलन में है। इसी क्रम में भारत का एक नाम जम्मू द्वीप भी देखने को मिलता है। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत का एक नाम जम्मू द्वीप भी है। जम्मू द्वीप नाम का अर्थ होता है जम्मू वृक्ष, यानी जम्मू द्वीप का मतलब होता है जम्मू वृक्ष, ठीक है, यानी जामुन का वृक्ष का द्वीप, यानी जामुन वृक्ष का द्वीप जो है उसको जम्मू द्वीप बोला जाता है, ठीक। इस नाम का अर्थ आप समझ गए। प्राचीन समय में यहाँ जामुन के वृक्ष की उपलब्धता अधिक होती थी, यानी कि प्राचीन काल में भारत में सबसे ज़्यादा जामुन का पेड़ होता था, इसी कारण इसको जम्मू द्वीप के नाम से जाना जाता था। अब देखते हैं इससे संबंधित कुछ रेफरेंस हैं, यानी किताब में कुछ बातें दी गई है, उसको देख लेते हैं, ठीक है। हम देखिए आपको ज़्यादा ना तो परेशान करेंगे ना ही आपको ज़्यादा रटवाएंगे, चीज़ें इस तरह बताएंगे चीज़ आपको ध्यान में रहे, यानी कि आप कंसेप्ट को सुन लीजिए तो आपके दिमाग में वो जहन में बैठ जाए, ठीक है। वही हमारा टॉपिक है और मेनली हम उसी पर फोकस करेंगे, ठीक। तो उसको ध्यान में रखिएगा। जम्मू द्वीप नाम की चर्चा जो है ना पुराणों में की गई है, यानी पुराण आप लिटरेचर जो फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़े थे, वेद पुराण वेदांग ये सब, तो पुराण आप जानते हैं, तो पुराण में इसकी चर्चा पहली बार की गई है, ठीक। उसके बाद देखिए सम्राट अशोक के अभिलेख में की गई है। तो सम्राट अशोक कौन थे? ये मौर्यकालीन शासक थे अशोक, इन्हीं के द्वारा कई एक अभिलेख लिखवाए गए जिसमें हमारे देश का नाम जम्मू द्वीप देखने को मिलता है, ठीक है। इसको ध्यान में रखिएगा, यानी पुराण और अशोक के अभिलेख में हमारे देश का नाम जम्मू द्वीप चर्चित है। देखिए एक पुराण है विष्णु पुराण, यानी देखिए पुराण कई एक है, उसमें एक पुराण जो महत्वपूर्ण है वो है विष्णु पुराण। उसके अध्याय दो में जो वर्णन है उसको अब हम पढ़ देते हैं, उसको ध्यान में रखिएगा। इसमें इस बात की चर्चा है जम्मू वृक्ष के फल हाथियों से भी बड़े होते थे, जो अभी हम आपको तुरंत बताए थे। उसके बाद देखिए वे जब वृक्ष से नीचे गिरकर सड़ जाता था, यानी देखिए एगो वृक्ष है, वृक्ष से जो फल गिरेगा नीचे ज़मीन पर गिरेगा, कुछ दिन रहेगा, उसके बाद वो तो सड़ेगा ही। सड़ने के बाद क्या होता था, पहाड़ों की चोटी पर गिरते थे और उससे जो रस निकलता था ना, रस की नदियाँ वो बन जाती थी, ठीक है। और इस प्रकार बनी नदी को जम्बू नदी कहा जाता था और यह नदी जम्बू द्वीप से होकर बहती थी, जिसके निवासी इसका पानी पीने का काम करते। इस प्रकार प्राचीन भारतीय परंपरा में जम्बू द्वीप भारतीयों के महाद्वीप को संदर्भित करता है। यानी कि सीधा मतलब है कि प्राचीन काल में जो जम्बू द्वीप की चर्चा मिलती है वो भारतीय उपमहाद्वीप के लिए होती है। इसमें जो याद करने वाली बात है ना, ये कहानी था, कहानी तो आप समझ गए। तो आपसे क्वेश्चन पूछ देगा किस पुराण में जम्मू द्वीप की चर्चा है, तो वो विष्णु पुराण में है, याद रखिएगा। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछे कि जम्मू द्वीप की चर्चा किस में की गई है, वेद में, पुराण में, महाभारत में, रामायण में, ये चार ऑप्शन आपको दे देगा तो उसमें आपको चुनना है पुराण में, ठीक है। उसके बाद अगर क्वेश्चन पूछ दे कि जम्बू द्वीप की चर्चा किसके अभिलेख में की गई है, तो अशोक के अभिलेख में की गई है। इतना अगर याद है ना तो इससे जो भी सवाल बनेगा उसको आप एकदम अच्छे से कर दीजिएगा, ठीक है। अब अगले टॉपिक को देखिए, अगला टॉपिक आपके लिए क्या है, वो है भारत। यानी भारत जो हमारा देश का नाम है या इंडिया, इसका नाम भारत कहाँ पे वर्णित है, यानी इसकी चर्चा कहाँ है, उसको देखिए। एकदम देखिए आसान भाषा में आपको पढ़ना है, आपको ना तो इधर उधर का चीज़ दिमाग में रखना है, एकदम डायरेक्ट आपको चीज़ ऐसे पढ़ना है ना जो आप लिख सकें, ठीक है। तो हमारे देश का विभिन्न नाम है, आप जान ही रहे हैं, जिसमें एक नाम भारत भी है इसका, ठीक। हमारे संविधान में, जो भारत का संविधान 1950 में लागू हुआ, जो आप जानते हैं 26 जनवरी 1950 से हमारे देश का संविधान लागू हुआ, तो उसमें भारत जो हमारा देश है ना, उसमें इसको India that is called Bharat कहा गया है। यानी भारत जो नाम है भारत का, वो वैकल्पिक नाम के रूप में रखा गया है, यानी इंडिया को पहले प्रायोरिटी दी गई है और दूसरे स्थान पे भारत कहा गया है उसको, ठीक है। तो इसके भारत के प्रस्तावना को पढ़िएगा तब, ठीक है, तो वहाँ पे इसकी चर्चा है, ठीक। तो देखिए हमारे संविधान में इसकी चर्चा जो है भारत की की गई है। तो पहला चीज़ तो यही ध्यान में रखिएगा, भारत के संविधान में जब भारत का संविधान बनके तैयार हुआ उसमें हमारे देश का नाम भारत और इंडिया दो नाम से पुकारा गया है। हमारे देश को दो नाम से जाना गया है, भारत और इंडिया के नाम से, ठीक है। उसके बाद देखिए भारत का नाम हमारे संविधान में वैकल्पिक नाम के रूप में लिया गया है, यानी वैकल्पिक रूप से उसको वहाँ पे इंक्लूड किया गया था। अब देखिए अगले टॉपिक को समझिए। वैदिक ग्रंथ में ऋग्वेद में कई जनों जनजातियों की चर्चा है, यानी ऋग्वेद जब पढ़िएगा ना वहाँ पे हम पढ़ाएंगे यदु, अनु, दुहितर्वस, पुरु, इसी तरह के कई एक जनजाति थे। उसमें ही एक जनजाति था भरत। जितने हम नाम बताए आपको ये सब जनजाति का नाम है, उसी में एक भरत जनजाति था। तो भरत जनजाति के बारे में कहा जाता है इसी जनजाति के नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा, यानी भरत जनजाति के ही नाम पर हमारे देश की चर्चा की जाती है कि भारत का नाम पड़ गया है, ठीक है। तो ये किस में है, तो वैदिक ग्रंथ ऋग्वेद में। आप जानते हैं वैदिक ग्रंथ चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। उसमें जो ऋग्वेद है उसी में भरत जनजाति की चर्चा है और वही भारत के नाम से जाना गया। बाद में हमारे देश का नाम इसी के नाम पे कहा जाता है कि भारतवर्ष पड़ा। लेकिन देखिए अलग-अलग टेक्स्ट में इसका अलग-अलग नाम मिलता है, तो इसीलिए दूसरा जो है ग्रंथ वह है विष्णु पुराण। तो विष्णु पुराण में इसके नाम की चर्चा क्या है उसको देखिए। विष्णु पुराण में उल्लेखित मिलता है कि समुद्र के उत्तर और बर्फीले पर्वतों के दक्षिण में जो देश है उसे भारत कहा जाता है। वहाँ के वंशज मतलब भारत के वंशज निवास करते हैं। यानी सीधा मतलब ये है विष्णु पुराण में हमारे देश का नाम भारत भी मिलता है। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा कि उसमें कहा गया है कि आप देखिएगा समुद्र के उत्तर में और बर्फीले पर्वत यानी कि जो हिमालय पर्वत आप देखते हैं उसके जो दक्षिण का जो इलाका है वो हमारा देश भारत है, ठीक है। ये बात की चर्चा कहाँ पे है? विष्णु पुराण में की गई है, इसको भी ध्यान में रखिएगा, याद कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए जैन धर्म जो है, जैन धर्म के बारे में आप पढ़िएगा, आपको आगे पढ़ना ही है। तो जैन धर्म के तीर्थंकर जो पहले होते हैं ना, यानी कि जैन धर्म को इस्टेब्लिश करने वाले कोई हैं तो वो है ऋषभदेव। तो ऋषभदेव का बेटा का नाम था भरत, ठीक है। तो भरत के ही नाम पर कहा जाता है, जैन ग्रंथ में कहा जाता है कि जो भरत था ऋषभदेव का बेटा, उसी के नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा। ये जैन ग्रंथ में कहा गया है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा कि जैन ग्रंथ में जो है चर्चा है कि ऋषभदेव के पुत्र जो थे भरत, उन्हीं के नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा, ठीक है। तो इसको भी याद रखेंगे आप। ऋषभदेव के पुत्र का नाम था भरत, इसीलिए जैन ग्रंथ में वर्णित है कि इन्हीं के नाम पर भारत का भर, भरत के ही नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा था। तो इतना चीज़ आप समझे कि भारत नाम की चर्चा सबसे पहली बार कहाँ की गई है, तो वैदिक ग्रंथ ऋग्वेद में भी मिलती है, ठीक है, जो कि भरत है उसी के नाम पर कहा जाता है, भारत हो गया। उसके बाद देखिए पुराण में, जिसमें विष्णु पुराण में चर्चा मिली, उसको भी ध्यान में रखिएगा। और तीसरा जो टेक्स्ट था जैन ग्रंथ, उसमें भी चर्चा मिलती है भारत के बारे में, ठीक है। तो इतना ध्यान में रखनी है आपको बातों को। उसके बाद देखिए अगला जो इसमें है वह है महाभारत। महाभारत में भी हमारे देश का नाम भारतवर्ष उल्लेखित है, यानी महाभारत में भी ये चर्चा है कि हमारा देश का नाम जो है वो महा मतलब भारतवर्ष इसमें कहा गया है। तो आपको बेसिक बातें ये याद रखनी है कि किसमें किसमें जो है भारत का चर्चा किया गया है, यानी हमारे देश का नाम भारत है, इसकी चर्चा सबसे पहले कहाँ की गई है, तो देखिए महाभारत में की गई है, ऋग्वेद में की गई है, विष्णु पुराण में की गई है और कहाँ जैन ग्रंथों में की गई है। उसके अलावा आपको एक और ध्यान में रखना, भारतीय संविधान में की गई है। इतना अगर याद है ना तो इससे जो भी सवाल ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव बनेगा उसको आप आसानी से कर पाइएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में हमने कोशिश किया है जो आपका एंशिएंट जो एथिक्स पढ़ने हैं आपको, ठीक है, ये जो पेपर है ethics and values in ancient Indian tradition, इसका जो पहला टॉपिक था उसको हमने कराया है। अगले वीडियो में हम लोग जो है ना इसका एक मैराथन लाएंगे, ठीक है। ये वीडियो बड़ा बनेगा अगला वीडियो, ये आपके लिए बस टेस्ट था कि आप देखते हैं या नहीं देखते हैं। अगर आप इस वीडियो को ज़्यादा प्यार दीजिएगा तो जल्द ही आपको वीडियो मिलेगा और वो अभी एक यूनिट का पूरा कंप्लीट, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।